हे फ्रेंड्स, स्वागत है आपका एक और शानदार वीडियो में। और इस वीडियो में हम देखने वाले हैं Adani Group को। देखिए, Adani Group से रिलेटिव कुछ अच्छी न्यूज़ निकल के आई हैं, जिस कारण से हमें जो है अभी अडानी इंटरप्राइजेज का भी अगर हम शेयर देखें तो ये हमें हल्की सी एक तेज़ी दिखा रहा है लगभग एक परसेंट के साथ, और अट्ठारह सौ सड़सठ रुपये पर ये ट्रेड कर रहा है। तो देखिए क्या ये न्यूज़ है और क्या इसका रहेगा असर, क्या इसमें हमें अभी इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, सारी चीज़ हम ये जानेंगे, लेकिन वीडियो में बने रहिएगा। छोटी सी वीडियो होगी, चार पाँच मिनट की, वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा अगर नए हैं चैनल पर तो, और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए देख लेते हैं इसकी जो न्यूज़ आ रही है उनको और क्या असर उनका रहने वाला है इस शेयर पर, इस ग्रुप पर। तो अभी हम सीधे न्यूज़ पर आ चुके हैं और यहाँ आप देखेंगे तो लिखा हुआ है, Adani Group ने चुकाया इक्कीस हज़ार करोड़ रुपए का लोन, छुड़ाए चार कंपनियों के गिरवे रखे शेयर। तो इन्होंने जो है अभी इक्कीस हज़ार करोड़ का ये कर्ज चुका दिया है। साथ ही साथ चार कंपनियों के जो इन्होंने जो गिरवी रखे थे शेयर उनको भी छुड़ा लिया है। सबसे मेन चीज़ देखिए इसमें, सबसे मेन जो दिक्कत थी इसमें वो कर्ज की ही है। अगर हम पूरे ग्रुप पर देखें तो दो लाख पच्चीस हज़ार करोड़ का कर्जा था इनके ऊपर। इसमें से देखिए अब ये न्यूज़ आई, आई है, ये इक्कीस हज़ार करोड़ का कर्जा इन्होंने चुका दिया है इस बार। इसमें से देखिए इन्होंने हैं तीन घरेलू म्यूचुअल फंड कंपनियों का इन्होंने भुगतान किया है। तो ये तीनों कंपनियां भी देखेंगे और जो ये कंपनियां हैं जिनमें कि इन्होंने इक्कीस हज़ार करोड़ का भुगतान करके गिरवी शेयर छुड़ाए हैं उनको भी देख लेते हैं। तो देखिए जिन चार कंपनियों के इन्होंने गिरवी शेयर छुड़ाए हैं उनमें से है अडानी इंटरप्राइजेज लिमिटेड, फिर है अडानी पोर्ट्स, उसके बाद अडानी ट्रांसमिशन और Adani Green. तो ये चार कंपनियां हैं जिनके इन्होंने गिरवी शेयर को छुड़ाया है। इससे पहले देखिए जो कि हमारे अडानी इंटरप्राइजेज है इसमें 1.94% गिरवी थे शेयर, अब इसमें से डेढ़ परसेंट इन्होंने छुड़ा लिए हैं और कुल मिलाकर अब जो रह गए हैं बस 0.44% शेयर इनके गिरवी रह गए हैं। इसके अलावा अडानी पोर्ट्स की बात करें तो ग्यारह दशमलव अट्ठाईस परसेंट शेयर थे इनके गिरवी, उसमें से सिर्फ और सिर्फ अब रह गए हैं दो दशमलव आठ चार परसेंट। तो लगभग लगभग साढ़े दस परसेंट से ज़्यादा इन्होंने, साढ़े नौ परसेंट से ज़्यादा इन्होंने यहाँ भी गिरवी शेयर अपने छुड़ाए हैं। फिर इसके बाद अडानी ट्रांसमिशन में देखिए ये 4.92% इनके गिरवी शेयर थे, ये रह गए हैं अब 2.69%। और अडानी ग्रीन एनर्जी की बात करें तो पहले थे दो दशमलव पैंसठ परसेंट, अब ये घटकर रह गए हैं सिर्फ दो परसेंट। इसमें भी 0.65% की जो शेयर इन्होंने गिरवी रखे थे उनको छुड़ा लिया है, रिलीज करा लिया है अपने। और जो तीन म्यूचुअल फंड जिनको इन्होंने फंडिंग करी है अभी, उसमें से देखिए पहला तो है S B I mutual fund जिसको 3650 करोड़ रुपए चुकाए हैं इन्होंने। इसके बाद आदित्य बिरला, इसको 500 करोड़, और H D F C mutual fund को 450 करोड़ रुपए इन्होंने चुका दिए हैं।
आज तक देखिए इन्होंने जो है सबसे बड़ा कर्ज चुकाया है अब तक का इन्होंने, तो कंपनी के लिए क्या पूरे ग्रुप के लिए ही कहीं ना कहीं पॉजिटिव साइन है। लेकिन फिर भी देखिए अभी सेबी की जांच इस पर चल रही है, उसकी रिपोर्ट आनी है, अभी लगभग लगभग एक महीना और बचा है उस रिपोर्ट को आने में। तो हम अभी इन्वेस्टमेंट करने से पहले एक महीने का इंतज़ार और करेंगे। हाँ, इसमें अभी फ़िलहाल शॉर्ट टर्म के लिए इंट्राडे वगैरह के लिए हम कर सकते हैं या फिर हम स्विंग ट्रेडिंग इसमें कर सकते हैं, लेकिन लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट अभी सही नहीं है। अभी एक महीने बाद जब सेबी की रिपोर्ट आएगी तो उसके बाद अगर वो रिपोर्ट अच्छी होती है, पॉजिटिव होती है, तो इसमें लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट किया जा सकता है। लेकिन फ़िलहाल थोड़ा सा दूर रहें, बच के रहें। पैसा देखिए कमाना ही सब कुछ नहीं है, पैसा बचाना भी एक बहुत बड़ी कला है। अगर आपने एक करोड़ रुपए कहीं से कमाए हैं लेकिन उसको आप बचा नहीं पा रहे हैं तो कोई फ़ायदा नहीं है उस एक करोड़ रुपए को कमाए हुए आपका, वो सारे जीरो हो जाएंगे आप उन्हें अगर बचा नहीं पा रहे हैं तो। तो इसलिए कमाना तो एक कला है ही, पैसा बचाना भी एक बहुत बड़ी कला है अपने आप में। तो दोस्तों अपने पैसे पैसे को सेव रखें, बचा के रखें। इन्वेस्टमेंट इसमें तभी करें जब सारी चीज़ क्लियर हो जाए। वीडियो अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।